दोस्तों ये बात तो हम सभी लोग जानते हैं कि कौरव और पांड़ों के बीच में जो बैर का सिलसिला था जो मद्भेद का सिलसिला था वो बच्पन से ही शुरू हो गया था लेकिन पांचू पांड़ों भाईयों में सबसे ज़्यादा शक्तिशाली भीम थे और इसी वज़े से दुरियोधन उनसे चिड़ते थे उनसे बैर लगते थे दुरियोधन ने भीम को अपने रास्ते से हटाने के लिए कई साजिशें की उन्ही साजिशों में से एक था जब भीम को दुरियोधन ने जहर दे दिया था लेकिन ये जहर भीम के लिए वरदान साबित हुआ क्या है ये कहानी इसी के बारे में आज हम आपको अपने इस एपिसोड में जानकारी देंगे दोस्तों एक बार भीम को अपने रास्ते से हटाने के लिए दुरियोधन ने साजिश रची इस शाजिस के तहट दुरियोधन ने युदिष्टिर से कहा कि वो अपने चारों भायों के साथ जल विहार करने आये और युदिष्टिर ने दुरियोधन की बात मान ली पांडवों को ये न लगे कि दुरियोधन ने उनके खिलाब कोई साजिश की है इसलिए गंगा के तट पर दुरियोधन ने उदयन क्रीडन नाम का एक स्थल बनाया जहां खाने पीने और विश्राम करने का पूरा इंतजाम था दुरियोधन इसके बाद मौका पाते ही भीम के खाने में जहर मिला देते हैं कालकूट नाम का जहर ये कोई आम जहर नहीं था ये ऐसा जहर था जिसको खाने के तुरंत बाद व्यक्ति नहीं मरता बलकि कुछ समय बाद व्यक्ति की मौत होती है भोजन करने के बाद दुरियोधन सभी पांड़ों को जल क्रिड़ा करने के लिए बलाते हैं जहां भीम बहुत जल्दी ठक जाते हैं और वापस अपने विश्रा मिस्तल पर आ जाते हैं इसके बाद मौका पाते ही दुरियोधन भीम के हाथ पाउं रसीते बानते हैं और उन्हें गंगा नदी में फेक देते हैं इसके बाद बेहुश अवस्था में ही भीम नागलुक पहुँच जाते हैं जहां सर्पों के डसने से उनके शरीर में फैल चुका जहर का असर थोड़ा कम होने लगता है और वो होश में आ जाते हैं इसके बाद वासुकी नाग और आर्यक नाग उनके पास पहुशते हैं और आर्यक नाग भीम को पहचान जाते हैं क्योंकि आर्यक नाग भीम के नाना के नाना थे इसके बाद वासुकी नाग आर्यक नाग से कहते हैं कि भीम को नाग लोग से क्या दे कर भीजा जाए आर्यक वासुकी से कहते हैं कि इन्हें कुछ भी देने की आवशकता नहीं है पर अगर आपकी आग्या हो तो मैं इसके शरीर का सारा विश निकाल देता हूं जिससे भीम को हजारों हाथियों का बल मिलेगा वासुकी आर्यकनाक को आग्या देते हैं और इसके बाद वासुकी एक ही जटके में भीम के शरीर का सारा जहर निकाल लेते हैं ऐसा माना जाता है कि तब से ही भीम को हजारों हाथियों का बल मिला था तो दोस्तों दुरियोधन ने भले ही भीम को मारने के लिए शडियंतर रचा हो लेकिन दुरियोधन के द्वारा रचा गया ये शडियंतर भीम के लिए वर्दान साबित हुआ और भीम के जिस बाहु बल से दुर्योधन डरता था उसमें और भी कई गुना इजाफा हो गया दोस्तों इस कहानी से हमको ये सीफ मिलती है कि हमें कभी भी किसी के खिलाप शडियंत्र नहीं करना चाहिए चाहे वो आपका दुश्मन ही क्यों न हो क्योंकि युद्ध की भी एक नेती होती है एक धर्म होता है वहीं अगर आपके द्वारा किया गया ये स्षडियंत्र काम न किया तो ये आपके लिए ही घातक सावित हो सकता है और दोस्तों अमीद करता हूँ कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी